नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं टू डी animation और टू डी animation में आपको बता रहे थे Animate सीसी के बारे में। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कोई भी कैरेक्टर जब हम एक दूसरे से बातचीत करते हैं तो किस टाइप से Animation किया जाता है। जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये कैरेक्टर दोनों जो बातचीत कर रहा है, इस Animation को कैसे क्रिएट किया जाता है आज की इस वीडियो में आपको डिटेल से बताने वाला हूँ। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक चैनल दिखा रहा हूँ जिसका नाम है हिन्दी Kahaniyan. इस पे मैं कार्टून बना के लगाता हूँ। अगर आपने दोस्तों इस वीडियो को अभी तक नहीं देखे तो प्लीज़ जाके देखिए। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या ऊपर आई बटन आ रहा है वहाँ से भी जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों टॉपिक पे वापस आते हैं। ये दो मेरे पास एक कैरेक्टर है, इसको मैंने कैसे क्रिएट किए हैं उसके बारे में आपको डिटेल से पीछे के वीडियो में आपको दिखाए थे। अगर आपने दोस्तों नहीं देखे तो प्लीज़ जाकर देख सकते हैं, इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो हम इसको Animation करेंगे जैसे एक दूसरे से बातचीत कर रहा हो। तो हम पहले इसको क्रिएट करते हैं। तो इसके अंदर जा जाते हैं। इसके अंदर जाने के बाद हमने लेयर वाइज में क्रिएट कर चुका हूँ इसको। तो हम यहाँ पे फ्रेम क्रिएट करेंगे। तो हम क्या करते हैं, इसको हम छः फ्रेम तक Animation करेंगे। तो दोस्तों हम इसको जो है छः सेकेंड तक Animation करेंगे। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, छः सेकेंड पे हम इसको फ्रेम क्रिएट कर देते हैं। यहाँ तक एफ फाइव प्रेस करते हैं तो हमारा जो है फ्रेम क्रिएट हो जाता है यहाँ तक। और हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से थोड़ा सा फ्रेम को हम बड़ा कर लेते हैं जो से प्रॉपर दिखाई दे। हम चाहते हैं ये कैरेक्टर जो है पंद्रह सेकेंड तक जो है बिल्कुल कुछ ना Animation हो इसमें। तो हम यहाँ से पंद्रह सेकेंड पे फ्रेम लगाएंगे। तो यहाँ से हम F five F six press करते हैं, हमने एक जो है फ्रेम क्रिएट किए हैं। और उसके बाद हम क्या करेंगे, एक हम तीस फ्रेम पे हम इसको फिर से हम एक फ्रेम लगाएंगे और इसको हम क्या करेंगे, क्लासिक ट्विन कर देंगे। और यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको हम पूरे को सेलेक्ट करते हैं और नीचे का लेयर को हम क्या करते हैं, जो पैर है जब बातचीत करता है तो पैर जो है हम इसको स्टॉप कर देते हैं, यहाँ से हम लॉक कर देते हैं, जो इसमें Animation नहीं लगाना है। हम इसको क्या करते हैं, यहाँ से सेलेक्ट किए, सेलेक्ट करने के बाद मैं इसको यहाँ पे नीचे की ओर रखता हूँ और मैं इसको आगे की ओर थोड़ा सा मूव करूँगा और थोड़ा सा मैं इसके हेड को भी मूव करूँगा और ये हाथ को मैं यहाँ से आगे की ओर करूँगा इस टाइप से। आप देखिए कुछ इस टाइप से Animation इसमें आ गया है।
और इसको फिर से मैं सेलेक्ट करता हूँ और थोड़ा सा मैं इसको पीछे की ओर ही करता हूँ। और हम क्या करेंगे, फिर से मैं चालीस फ्रेम तक एक एफ सिक्स लगाता हूँ और इसको मैं करूँगा क्लासिक ट्विन। और यहाँ पे जब आता है कैरेक्टर तो मैं इसको क्या करूँगा, आगे की ओर मूव करूँगा इस टाइप से। और इस हाथ को मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा नीचे की ओर करूँगा इस टाइप से। अगर आप देखते हैं तो इस टाइप से इसमें Animation हुआ। यहाँ सेलेक्ट करते हैं और इसको मैं थोड़ा सा और नीचे की ओर करूँगा Animation और इसको करता हूँ ऐसे। आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से इसमें Animation आ गया है। हम देखते हैं कि हमारा सारा फ्रेम सही से चल रहा हो। आप देख सकते हैं इसका जो है फ्रेम बाय फ्रेम हम Animation करेंगे, इसका जो हाथ जो है सही करेंगे। तो मैं इसको यहाँ पर रखता हूँ, इस हाथ को यहाँ पर, और इसको मैं नीचे की ओर करता हूँ। और यहाँ पे जब आता है तो इस कैरेक्टर हाथ को मैं थोड़ा सा कुछ इस टाइप से कर दूंगा। इस टाइप से इसमें Animation आ गया है। अब मैं थोड़ा सा क्या करता हूँ कि थोड़ा सा हम इसको रोकेंगे, मान लो हम दस फ्रेम तक रोकते हैं। दस फ्रेम रोकने के बाद मैं क्या करूँगा, ये हाथ को नीचे करेंगे और इस हाथ को मैं ऊपर करूँगा। तो मैं पंद्रह फ्रेम लेता हूँ पैंसठ तक। इसमें मैं क्लासिक ट्विन लगाता हूँ और मैं इसको क्या करूँगा, यहाँ पे जाते हैं और मैं इसको फिर से करूँगा पीछे और इस हाथ को मैं नॉर्मल कर देता हूँ और यहाँ से मैं इसको ऊपर कर देता हूँ और इसको मैं चेंज करूँगा इसके हाथ को और इसको मैं नीचे की ओर कर देता हूँ।
और फिर से मैं क्या करता हूँ, जितना फ्रेम तक आगे बढ़ाए दस फ्रेम तक, तो दस फ्रेम तक यहाँ हम एक और एफ सिक्स लगाएंगे और इसको क्लासिक ट्विन करेंगे। और अब की बार मैं इसको क्या करूँगा, यहाँ पे जब आया कैरेक्टर इसको फिर से मैं आगे की ओर करता हूँ और इस हाथ को मैं इस टाइप से मैंने इसको Animation कर दिया है। तो इसके हाथ फिर से हम फ्रेम बाय फ्रेम Animation करेंगे इसको, क्योंकि ये हाथ जो है सही से नहीं आ रहा है। मैं इसको अभी मैं आपको Animation करके दिखाता हूँ किस टाइप से Animation हुआ इसमें। मैं इसको क्या करता हूँ, यहाँ से मैं ऑन करता हूँ, प्ले करता हूँ। देखिए कुछ इस टाइप से इसमें Animation हो गया है। अब मैं क्या करता हूँ, इसको यहाँ पे मैं क्या करता हूँ फिर से वापस सेम मोड में लगा देता हूँ। तो यहाँ से मैं एफ सिक्स लगाता हूँ और दस फ्रेम पे जाने के बाद मैं इसको क्लासिक ट्विन करता हूँ और इसको मैं करूँगा सीधा कुछ इस टाइप से, इसको भी सीधा करूँगा और इसके हाथ को भी इस टाइप से मैं इसमें Animation लगा दिया हूँ। अब मैं क्या करूँगा, इसी टाइप से मैं इस कैरेक्टर के अंदर जाता हूँ। यहाँ पे भी मैं क्या करूँगा, छः सेकेंड तक Animation इसमें लगाएंगे। अब हमें देखना है कि कहाँ तक ये कैरेक्टर जो है Animation हुआ है। ये जो है पचानवे तक Animation हमने इसमें किए हैं। हम इसको करेंगे हंड्रेड से, इसके अंदर जाते हैं और हंड्रेड फ्रेम पे यहाँ तक इसमें मैं लगाता हूँ एफ सिक्स और एक सौ दस फ्रेम पे भी एफ सिक्स लगाते हैं। इसको करता हूँ क्लासिक ट्विन। अब इसमें मैं Animation लगाऊंगा तो मैं क्या करता हूँ, इसको मैं पहले तो मैं इसके पैर को सही करूँगा। ये पैर थोड़ा सा इस टाइप से, यहाँ के आने के बाद मैं इस कैरेक्टर को मैं क्या करता हूँ, सेलेक्ट करते हैं और इस कैरेक्टर को मैं यहाँ से लॉक कर देता हूँ। इसको मैं सेलेक्ट किए यहाँ तक और यहाँ पे क्लिक करते हैं और इसको मैं करूँगा थोड़ा सा पीछे की ओर और इस हाथ को मैं थोड़ा सा आगे करता हूँ और इसको मैं करूँगा ऊपर। और मैं फिर क्या करूँगा, दस फ्रेम पे जाते हैं, एफ सिक्स लगाता हूँ, क्लासिक ट्विन करूँगा इसको। और यहाँ पे आने के बाद इस कैरेक्टर को मैं सिलेक्ट किया और फिर से मैं इसको करता हूँ आगे की ओर और इस हाथ को मैं थोड़ा सा नीचे करूँगा। अब मैं इसको हैंड को थोड़ा सा सेट करना पड़ेगा, तो मैं क्या करता हूँ, फ्रेम बाय फ्रेम Animation करेंगे। यहाँ पे मैं स्टेप्स लगाया, इस टाइप से इसमें मैंने Animation लगा दिए। और फिर क्या करेंगे, इसको मैं दस फ्रेम तक स्टे करूँगा और फिर दस फ्रेम के बाद मैं इसमें Animation लगाऊंगा। यहाँ तक क्लासिक ट्विन किए। अब की बार मैं क्या करूँगा, सेलेक्ट करते हैं और मैं फिर से करूँगा इसको पीछे की ओर और अब की बार मैं इस हाथ को मैं नीचे करूँगा और इस हाथ को मैं अब की बार ऊपर की ओर करूँगा। यहाँ सेलेक्ट करते हैं इस टाइप से और इसको हम रखेंगे सेकंड में, इस टाइप से हो गया। अब मैं क्या करूँगा, दस फ्रेम और आगे बढ़ाते हैं और इसको मैं रख क्लासिक ट्विन करूँगा और इसको मैं फिर से मैं इसको क्या करूँगा, आगे की ओर करता हूँ इस टाइप से और इसको मैं यहाँ पे कर देता हूँ। अभी देखते हैं, यहाँ पे मैं थोड़ा सा और पीछे की ओर करूँगा। अब मैं इसको जो है फ्रेम बाय फ्रेम Animation कर देता हूँ। ये यहाँ पर इस टाइप से हमारा Animation क्रिएट हो गया। अब मैं क्या करूँगा, जब बाहर आते हैं, बाहर आने के बाद मैं यहाँ पे भी छः फ्रेम तक फ्रेम क्रिएट करूँगा। अब कंट्रोल इंटर प्रेस करते हैं, आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से Animation इसमें होना शुरू हो गया। अब इस हाथ में लगता है बहुत तेज़ चल रहा था, हम इसको थोड़ा सा स्लो करेंगे। इसके अंदर जाते हैं और यहाँ से मैं इसको फ्रेम क्रिएट करूँगा ज़्यादा। अब देखते हैं इस टाइप से हमारा जो है पूरी तरीके से तैयार हो गया, आप देख सकते हैं। तो ये था दोस्तों कोई भी कैरेक्टर को हम जब बातचीत कराते हैं उसको कैसे Animation करते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए thank you.